नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम भगवान श्री कृष्ण के बारे में बताएंगे, उनके शरीर का रंग नीला क्यों पड़ गया था। श्री कृष्ण भगवान विष्णु के आठवें अवतार माने जाते हैं, जिन्हें कन्हैया, श्याम, द्वारकाधीश, वासुदेव आदि नामों से जाना जाता है। कृष्ण के समकालीन महर्षि वेदव्यास द्वारा रचित श्रीमद् भागवत और महाभारत में कृष्ण का चरित्र विस्तृत रूप से लिखा गया है। भगवत गीता कृष्ण और अर्जुन का संवाद है, जो ग्रंथ आज भी पूरे विश्व में लोकप्रिय है। इस उपदेश के लिए कृष्ण को जगतगुरु का सम्मान भी दिया जाता है। कृष्ण वसुदेव और देवकी की आठवीं संतान थे। संस्कृत भाषा में कृष्ण का अर्थ काला होता है। कान्हा के नीले रंग को लेकर हमारे पौराणिक ग्रंथों में एक कथा प्रचलित है। वो ये है कि एक बार श्री कृष्ण अपने गोप मित्रों के साथ नदी किनारे गेंद से खेल रहे थे और उस नदी में कालिया नाग रहता था। वह बहुत ही ज्यादा विषैला था, जिसके कारण यमुना नदी का रंग काला हो गया था। खेलते समय गेंद नदी में गिर गई। यमुना नदी के पानी और उसमें रहने वाले कालिया नाग के बारे में सभी को मालूम था, लेकिन मौत के डर से कोई भी नदी में जाने को तैयार नहीं हुआ। तब श्री कृष्ण ने कहा कि मैं गेंद लेकर आता हूं, जिसके बाद सभी बच्चों ने उन्हें नदी में जाने से रोका, लेकिन वह नहीं माने और नदी में छलांग लगा दी। सभी बच्चे डर के मारे घर पहुंचे और यशोदा मैया को कन्हैया के नदी में कूदने की बात बता दी। यह सुनते ही यशोदा मैया डर गई और फूट फूट कर रोने लगी। यह बात धीरे धीरे पूरे गोकुल धाम में जंगल की आग की तरह फैल गई, जिसके बाद सभी लोग दौड़े दौड़े यमुना नदी के किनारे आ गए, लेकिन कृष्ण अभी तक वापस नहीं आए थे। नदी में कृष्ण को देखकर कालिया नाग की पत्नियों ने उन्हें वापस जाने को कहा, लेकिन कृष्ण नहीं माने और तभी कालिया नाग जाग गया। कृष्ण ने कालिया नाग को यमुना नदी छोड़ने का आदेश दिया, जिसको कालिया नाग ने मना कर दिया और कृष्ण को मारने के इरादे से उन पर हमला कर दिया। कृष्ण और कालिया नाग की जोरदार लड़ाई हुई। कुछ समय के पश्चात कालिया नाग हार गया और कृष्ण उनके फन पर नाच करने लगे। कालिया नाग थकने के बाद कृष्ण से अपने प्राण बचाने के लिए प्रार्थना करने लगा। तब कृष्ण ने उसे अपने स्थान पर वापस जाने को कहा। कालिया ने कहा कि वहां पर गरुड़ मुझे मार डालेगा, मैं वहां कैसे जाऊं? इस पर श्री कृष्ण ने कहा कि मेरे चरणों के निशान तुम्हारे फन के ऊपर है, उसे देखकर गरुड़ तुमको नहीं मारेगा। इसके बाद कालिया नाग श्री कृष्ण को अपने फन पर उठाकर यमुना नदी से बाहर आ गया। इसके बाद अपनी पत्नियों के साथ अपने स्थान पर चला गया, लेकिन कालिया नाग से युद्ध के दौरान कृष्ण उनके प्रभाव को कम न कर सके, इसीलिए उनके शरीर का रंग नीला हो गया। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।